हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूँ आपका हमारी एक और नई वीडियो में। जैसे ही कोई महिला प्रेग्नेंट होती है, वो हर मुमकिन कोशिश करती है जिससे उसके होने वाले बेबी की हेल्थ पर कोई भी बुरा असर ना पड़े। लेकिन कई बार वो एक ऐसी बहुत बड़ी गलती कर देती है जिसकी वजह से उनके होने वाले बच्चे के विकास पर और आगे चल करके उसके आईक्यू पर असर पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि pregnancy के दौरान आपको ऐसी कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए ताकि आपके बच्चे पर बुरा असर ना पड़े। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, वीडियो को कहीं से भी स्किप ना करें। pregnancy के बाद पेरेंटिंग से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर I card में दिया गया है। तो चलिए अब बात करते हैं उस गलती के बारे में। तो वो गलती है बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के दवाई खा लेना और खास तौर पर paracetamol का इस्तेमाल। pregnancy के दौरान paracetamol का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। एक research में पाया गया है कि जिन महिलाओं ने pregnancy के दौरान paracetamol ली, उनके बच्चों पर इसका निगेटिव इम्पैक्ट पड़ा, जिसकी वजह से गर्भ में पल रहे बच्चे का आईक्यू तो कम हुआ ही हुआ, साथ ही साथ उनकी मेमोरी पावर और ब्रेन डेवलपमेंट भी बहुत स्लो हो गया। पीडियाट्रिक और पेरिनेटल एपिडेमियोलॉजी जर्नल में ये research छापी गई है, जिसके बाद ये सामने आया है कि pregnancy me paracetamol के इस्तेमाल का असर बच्चे पर पड़ता है और ये असर छह महीने से लेकर के ग्यारह साल तक रह सकता है। इस research के लिए जिन महिलाओं का इस्तेमाल किया गया, उनको pregnancy के दौरान paracetamol दी गई और उसके बाद सत्रह साल तक उनके बच्चे को मॉनिटर किया गया। तो चलिए अब जानते हैं कि इस research में सामने क्या आया। देखिए, pregnancy के दौरान महिलाओं को अलग-अलग तरीके के दर्द होते ही रहते हैं और ऐसे में घर परिवार के लोग बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के महिलाओं को paracetamol दे देते हैं और महिलाएं pregnancy के दौरान paracetamol अपनी मर्जी से भी ले लेती हैं, जिसका असर उनके बच्चे पर भी पड़ता है। इस research के लिए लगभग चौदह हजार बच्चों को कंसीडर किया गया और उसके बाद देखा गया कि इन बच्चों का आईक्यू लेवल और मेमोरी की क्षमता, साथ ही साथ ब्रेन डेवलपमेंट ग्यारह साल तक प्रभावित रहा। जब इनकी माओ से बात की गई तो पता चला इनमें से तैंतालीस परसेंट महिलाओं ने एक्सेप्ट किया कि pregnancy के दौरान कभी ना कभी उन्होंने paracetamol जरूर ली थी। इस research के लिए बच्चों की memory, IQ, pre school development test और टेम्परामेंट बिहेवियर पर भी नजर रखी गई ताकि पता चल सके कि pregnancy के दौरान paracetamol खाने पर कैसा असर पड़ता है और किन बच्चों पर असर पड़ता है। इसमें एक सबसे बड़ी बात जो निकल कर आई वो ये थी कि बच्चों का मानसिक विकास और आईक्यू लेवल पर भी असर तभी दिखा जब तक बच्चों के प्राइमरी स्कूल चल रहे थे। उसके बाद इन बच्चों का ब्रेन डेवलपमेंट और आईक्यू नॉर्मल बच्चों की तरह हो गया। इसके अलावा research में ये भी पाया गया कि paracetamol खाने वाली माँ के बच्चे में जितने भी लड़के थे उनके ऊपर इसका असर ज़्यादा दिखाई दिया, वहीं लड़कियों पर इसका असर बहुत कम हुआ।
इसके अलावा ये भी पाया गया कि जिन महिलाओं ने प्रेगनेंसी के दौरान paracetamol बहुत ज़्यादा खाई थी, उनके बच्चों में हाइपर एक्टिविटी से रिलेटेड समस्याएं दिखाई देने लगी। ऐसी माएँ जो प्रेगनेंसी के दौरान कई बार paracetamol लेती रही थी, उनके बच्चे हाइपर एक्टिव और हाइपर एग्रेसिव भी होते गए। साथ ही साथ बच्चों में ऑटिज्म और एडीएचडी जैसी मानसिक बीमारियों का भी खतरा बढ़ गया। उम्मीद है कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि प्रेगनेंसी के दौरान बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के कोई भी दवाई खाना कितना खतरनाक हो सकता है। साथ ही साथ प्रेगनेंसी के दौरान कोई भी दवाई जिसके अंदर paracetamol हो, उसका असर आपके बच्चे पर कितना गहरा पड़ सकता है। तो अब आप paracetamol का इस्तेमाल प्रेगनेंसी के दौरान नहीं करेंगे। अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अब अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।